हेलो neet aspirant, आज हम तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम वाले अध्याय का सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। इस पार्ट में यह chapter पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए पढ़ते हैं तत्वों के निष्कर्षण सिद्धांत एवं प्रक्रम। इसे हमें धातु कर्म का वैद्युत रासायनिक सिद्धांत से स्टार्ट करना है। तो आइए देखते हैं धातु कर्म का वैद्युत रासायनिक सिद्धांत। हमने देखा कि किस प्रकार ऊष्मागतिकी के सिद्धांत उत्ताप धातु कर्मिकी में प्रयुक्त होते हैं। धातु आयनों के विलयन में अथवा गलित अवस्था में अपचयन में समान सिद्धांत प्रभावी होते हैं। धातु के गलित लवण का अपचयन वैद्युत अपघटन द्वारा अथवा कोई अपचायक धातु मिलाकर किया जाता है। धातु लवण का पिघली हुई अवस्था में अपचयन विद्युत अपघटन द्वारा किया जाता है। ये विधियां वैद्युत रासायनिक सिद्धांत पर आधारित हैं, जिन्हें निम्नलिखित समीकरण द्वारा समझा जा सकता है। डेल जी बराबर माइनस मतलब डेल जी माइनस बराबर minus N E zero F, जहां एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या तथा ई माइनस निकाय के रेडॉक्स युग्म का इलेक्ट्रोड विभव। अधिकांश क्रियाशील धातुओं के लिए इलेक्ट्रोड विभव का मान अधिक ऋणात्मक होता है, इसलिए उनका अपचयन कठिन होता है। यदि समीकरण सिक्स पॉइंट फोर जीरो में दो ई माइनस मानों में अंतर धनात्मक ई माइनस के एवं परिणामतः ऋणात्मक डेल्टा जी माइनस के संगत हो तो कम क्रियाशील धातु विलयन से बाहर तथा अधिक क्रियाशील धातु विलयन में चली जाती हैं। उदाहरणतः मतलब ये उदाहरण दिया गया है। समान विद्युत अपघटन में एम एन प्लस आयन ऋणात्मक इलेक्ट्रोड पर विसर्जित होते हैं और वहां निक्षेपित हो जाते हैं। उत्पादित धातु की क्रियाशीलता को ध्यान में रखते हुए रखते हुए सावधानियां रखी जाती हैं एवं उपयुक्त पदार्थों के इलेक्ट्रोड का उपयोग किया जाता है। कभी कभी गलित पदार्थ को अधिक सुचालक बनाने के लिए गालक मिला दिया जाता है। एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम इसके धातु क्रम में मतलब इसके धातु कर्म में शुद्ध A L two O three में A N A three A L F six या सी ए एफ टू मिलाया जाता है, जिससे मिश्रण का जो गलनांक है वो कम हो जाता है और इसकी चालकता आ जाती है। गलित आधात्री का विद्युत अपघटन गलित आधात्री का विद्युत अपघटन किया जाता है। कार्बन की परत युक्त कार्बन की परत युक्त स्टील का पात्र कैथोड का कार्य करता है तथा ग्रेफाइट के एनोड उपयोग में लेते हैं। संपूर्ण अभिक्रिया को इस प्रकार लिखा जा सकता है two A L two O three plus three carbon four A L plus three C O two. विद्युत अपघटन की यह विधि हॉल हेरोल्ड प्रक्रम के नाम से सुप्रसिद्ध है। मतलब जो विद्युत अपघटन की ये जो विधि है वह हॉल हेरोल्ड प्रक्रम के नाम से सुप्रसिद्ध है। गलित द्रव का विद्युत अपघटन एक विद्युत अपघटनीय सेल में कार्बन इलेक्ट्रोड का प्रयोग करके किया जाता है। एनोड पर उत्सर्जित ऑक्सीजन एनोड के कार्बन से अभिक्रिया कर कर सी ओ एवं सी ओ टू।
मतलब ये क्या बोला है, एनोड पर उत्सर्जित ऑक्सीजन एनो, एनोड के कार्बन से अभिक्रिया कर सी ओ एवं सी ओ टू बनाती है। इस प्रकार एल्यूमिनियम के प्रत्येक किलोग्राम के उत्पादन के लिए कार्बन एनोड का लगभग 0.5 किलोग्राम कार्बन जल जाता है। विद्युत अपघटनीय अभिक्रियाएं इस प्रकार हैं, कैथोड पर और एनोड पर। कैथोड पर जो ई एल थ्री प्लस है वह E L three plus plus three electron से एल्यूमिनियम का निर्माण, और इस प्रकार इसमें भी देख सकते हैं ये एनोड पर हो रही है। निम्न कोटि निम्न कोटि अयस्कों तथा रद्दी धातु से कॉपर। निम्न कोटि अयस्कों से कॉपर का निष्कर्षण हाइड्रो धातु कर्म द्वारा करते हैं। मतलब जो निम्न कोटि अयस्क होते हैं उनसे कॉपर का निष्कर्षण हाइड्रो धातु कर्म द्वारा करते हैं। इसे अम्ल या जीवाणु के उपयोग से निक्षालित करते हैं तथा का, तथा कॉपर टू प्लस आयन युक्त विलयन की रद्दी लोहे या एच टू से क्रिया करते हैं। इसमें क्वेश्चन दिया गया है, एक स्थान पर निम्न कोटि के कॉपर अयस्कों के साथ जिंक तथा आयरन की रद्दी धातु भी उपलब्ध है। निक्षालित कॉपर अयस्क के अपचयन के लिए दोनों में से कौन सी रद्दी धातु अधिक अनुकूल है और तथा क्यों? विद्युत रासायनिक श्रेणी में जिंक आयरन से ऊपर होता है। मतलब जो विद्युत रासायनिक श्रेणी होती है उसमें जिंक आयरन से ऊपर होता है। जिंक अधिक क्रियाशील धातु है। यदि यदि रद्दी जिंक का उपयोग किया जाए तो अपचयन तेजी से होगा, परंतु जिंक आयरन से ज़्यादा कीमती धातु है, इसलिए रद्दी आयरन का उपयोग उपयुक्त एवं लाभकारी होगा। अब देखते हैं ऑक्सीकरण अपचयन। अपचयन के अतिरिक्त कुछ निष्कासन विशेषता अधातुओं के लिए ऑक्सीकरण पर आधारित है। ऑक्सीकरण पर आधारित एक अत्यंत सामान्य उदाहरण है लवण जल से क्लोरीन का निष्कासन। क्लोरीन समुद्र समुद्री जल में सामान्य लवण के रूप में बहुतायत में उपलब्ध है। इस अभिक्रिया के लिए डेल जी माइनस का मान plus four two two kilo joule है। जब इसे डेल जी बराबर माइनस एन ई एफ का उपयोग करते हुए ई के में परिवर्तित करते हैं तब हम ई बराबर टू पॉइंट टू वोल्ट प्राप्त करते हैं। स्वाभाविक रूप से इसके लिए टू पॉइंट टू वोल्ट से अधिक बाह्य विद्युत वाहक बल ई एम एफ की आवश्यकता होगी। विद्युत अपघटन में कुछ अन्य बाधक अभिक्रियाओं पर नियंत्रण के लिए अतिरिक्त विभव की आवश्यकता होती है। अतः सी एल टू विद्युत अपघटन से प्राप्त होती है, जिसमें हाइड्रोजन तथा जलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड सह उत्पाद होते हैं। गलित सोडियम क्लोराइड का भी विद्युत अपघटन किया जाता है, परंतु इस स्थिति में सोडियम धातु प्राप्त होती है तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड नहीं बनता। जैसे कि पहले अध्ययन कर चुके हैं, सोने और चांदी के निष्कर्षण में धातुओं का निक्षालन सी एन माइनस के साथ किया जाता है। यह एक ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। धातु को बाद में विस्थापन विधि द्वारा पुनः प्राप्त किया जाता है। इस अभिक्रिया में जिंक अपचायक अपचायक की तरह व्यवहार करता है।
किसी भी विधि द्वारा निष्कर्षण से प्राप्त धातुओं में समान रूप से कुछ अशुद्धियाँ मिली रहती हैं। उच्च शुद्धता की धातु प्राप्त करने के लिए अनेक विधियाँ प्रयोग में लाई जाती हैं। ये विधियाँ धातु एवं उसमें उपस्थित अशुद्धियों के गुणों में अंतर पर निर्भर करती हैं, जिनमें ये, जिनमें से कुछ नीचे दी गई हैं। आसवन, मंडल परिष्करण, द्रवगलन परिष्करण, बाष्प प्रावस्था परिष्करण, वैद्युत अपघटन, वर्णलेखीय क्रोमेटोग्राफी विधि। यहाँ इनका वर्णन संक्षेप में किया गया है। देखते हैं आसमान। यह विधि कम गल, कम क्वथनांक वाली धातुओं जैसे जिंक तथा पारद के लिए बहुत उपयोगी है। मतलब जो आसवन है यह कम, यह विधि कम गलनांक वाली धातुओं जैसे कि जिंक तथा पारद के लिए बहुत उपयोगी है। अशुद्ध धातु को बाष्पीकृत करके शुद्ध धातु को अशुद्ध के रूप में प्राप्त कर लिया जाता है। द्रवगलन, द्रवगलन परिष्करण। इस विधि में कम गलनांक वाली धातु जैसे टिन को पिघलाकर ढालू सतह पर बहने दिया जाता है, जिससे अधिक गलनांक वाली जो अशुद्धियां हैं वो अलग हो जाती हैं। फिर है वैद्युत अपघटनीय शोधन। इस विधि में अशुद्ध धातु को एनोड बनाते हैं, उसी धातु की शुद्ध धातु पट्टी को कैथोड की तरह प्रयुक्त करते हैं। इन्हें एक उपर्युक्त वैद्युत अपघटनीय विश्लेषित में रखते हैं, जिसमें उसी धातु का लवण घुला रहता है। अधिक क्षारकीय धातु विलयन में रहती तथा कम क्षारकीय धातुएं एनोड पंख में चली जाती हैं। इस प्रक्रम की व्याख्या वैद्युत विभव की धारणा, अधिविभव तथा गिब्स ऊर्जा के द्वारा भी की जाती है, जिसको आपने पहले खंडों में देखा है। ये अभिक्रियाएं इस प्रकार हैं, एनोड और कैथोड। तांबे का शोधन विद्युत अपघटनीय विधि के द्वारा होता है। मतलब जो तांबे का शोधन है वह वैद्युत अपघटनीय विधि के द्वारा होता है, द्वारा किया जाता है। अशुद्ध कॉपर एनोड के रूप में तथा शुद्ध कॉपर पत्ती कैथोड के रूप में लेते हैं। कॉपर सल्फेट का अम्लीय विलयन विद्युत अपघटनीय होता है तथा विद्युत अपघटन के वास्तविक परिणाम स्वरूप शुद्ध कॉपर एनोड से कैथोड की तरफ स्थानांतरित हो जाता है। फफूलेदार कॉपर की अशुद्धियां एनोड पंख के रूप में जमा होती हैं। मतलब फफूलेदार कॉपर की अशुद्धियां एनोड पंख के रूप में जमा होती हैं, जिसमें एंटीमनी, सिलीनियम, टेल्यूरियम, चांदी, सोना तथा प्लेटिनियम मुख्य होती है। फफूलेदार कॉपर की अशुद्धियां एनोड पंख के रूप में जमा जमा होती हैं, जिसमें एंटीमनी, सिलीनियम, टेल्यूरियम, चांदी, सोना तथा प्लेटिनियम मुख्य होती हैं। इन तत्वों की पुनः प्राप्ति से शोधन की लागत की क्षतिपूर्ति हो सकती है। जिंक का शोधन भी इसी प्रकार से किया जा सकता है।
नेक्स्ट है मंड परिष्करण। यह विधि इस सिद्धांत पर आधारित है कि अशुद्धियों की विलेयता धातु की ठोस अवस्था की अपेक्षा गलित अवस्था में अधिक होती है। मतलब ये, यह विधि इस सिद्धांत पर आधारित है कि अशुद्धियों की विलेयता धातु की ठोस अवस्था की अपेक्षा गलित अवस्था में अधिक होती है। अशुद्ध धातुओं की छड़ के छड़ के एक किनारे पर एक गतिशील तापक लगा रहता है जो छड़ को हर ओर से घेरे रहता है। तापक जैसे जैसे आगे की ओर बढ़ता है गलित मंडल मंडल भी आगे बढ़ता जाता है और शुद्ध धातु गलित में से क्रिस्टलित हो जाती है तथा अशुद्धियाँ संलग्न गलित मंडल में चली जाती हैं। ये मंड परिष्करण प्रक्रम दिया गया है। इस क्रिया को कई बार दोहराया जाता है तथा तापक को एक ही दिशा में बार बार चलाते हैं। अशुद्धियाँ छड़ के एक किनारे पर एकत्रित हो जाती हैं, इसे काट कर अलग कर लिया जाता है। यह विधि मुख्य रूप से अति उच्च शुद्धता वाले अर्धचालकों तथा अन्य अति शुद्ध धातुओं जैसे जर्मेनियम, सिलिकॉन, बोरोन, गैलियम तथा इंडियम को प्राप्त करने के लिए बहुत उपयोगी है। अब है बाष्प प्रावस्था परिष्करण। इस विधि में धातु को बाष्पशील यौगिक में परिवर्तित किया जाता है तथा बाष्पशील यौगिक को एकत्रित कर लेते हैं। इसके बाद इसे विघटित करके शुद्ध धातु प्राप्त कर लेते हैं। इसके लिए इसके लिए दो आवश्यकताएं होती हैं। उपलब्ध अभिकर्मक के साथ धातु बाष्पशील यौगिक बनाती हो तथा बाष्पशील पदार्थ आसानी से विघटित हो सकता हो, जिसे धातु आसानी से पुनः प्राप्त की जा सके। निम्नलिखित उदाहरण से यह तकनीक स्पष्ट हो जाती है। निकल शोधन का मोंड प्रक्रम। इस प्रक्रम में निकल को कार्बन मोनोऑक्साइड के प्रभाव में गर्म करने से बाष्पशील निकल टेट्राकार्बोनिल संकुल बन जाता है। मतलब जो निकल शोधन का मोंड प्रक्रम है, इस प्रक्रम में निकल को कार्बन मोनोऑक्साइड के प्रभाव में गर्म करने पर बाष्पशील निकल का टेट्राकार्बोनिल संकुल बन जाता है। इस संकुल को और अधिक ता, ताप पर गर्म करते हैं जिससे यह विघटित होकर शुद्ध धातु दे देता है। नेक्स्ट है जर्कोनियम। जर्कोनियम या टाइटेनियम शोधन के लिए बॉन आर आरलेख विधि। जर्कोनियम या टाइटेनियम शोधन के लिए बॉन आर्केल विधि। यह विधि यह विधि जर्कोनियम तथा टाइटेनियम जैसी कुछ धातुओं से अशुद्धियों की तरह उपस्थित संपूर्ण ऑक्सीजन तथा कार्बन तथा नाइट्रोजन को हटाने में बहुत उपयोगी है। परिष्कृत धातु को निर्बाधित पात में आयोडीन के साथ गर्म करते हैं। धातु आयोडाइड अधिक सहसंयोजी होने के कारण बाष्पशील हो जाता है। धातु आयोडाइड को वैद्युत धारा द्वारा 1800 केल्विन ताप पर गर्म किए गए टंगस्टन तंतु पर विघटित किया जाता है। इस प्रकार से शुद्ध धातु तंतु पर जमा हो जाती है। अब है नेक्स्ट वर्णलेखनीय, जिसे क्रोमेटोग्राफी कहते हैं। तो वर्णलेखीय वर्णलेखकीय क्रोमेटोग्राफी विधियां देखते हैं।
आप कक्षा इलेवेंथ के अध्याय बारह में पदार्थों के शोधन की क्रोमेटोग्राफी तकनीक के विषय में जान चुके हैं। स्तंभ स्तंभ वर्ण लेखकीय कॉलम क्रोमेटोग्राफी सूक्ष्म मात्रा में पाए जाने वाले तत्वों के शुद्धिकरण और शुद्ध किए जाने वाले तत्व तथा अशुद्धियों के रासायनिक गुणों में अधिक भिन्नता न होने की स्थिति में शुद्धिकरण के लिए अत्यधिक उपयोगी होती है। अब है एल्यूमीनियम, कॉपर, जिंक तथा लोहे के उपयोग। देखते हैं एल्यूमीनियम, कॉपर, जिंक तथा लोहे के उपयोग। एल्यूमीनियम पन्नी का उपयोग खाद्य पदार्थों के लिए आवरण पत्र मतलब रैपर के रूप में होता है। धातु की सूक्ष्म धातु की सूक्ष्म धूलि का उपयोग प्रलेपों, पेंट व प्रलाक्षों में किया जाता है। अत्यधिक क्रियाशील होने के कारण एल्यूमीनियम का उपयोग क्रोमियम तथा मैंगनीज के ऑक्साइडों से उनके निष्कासन में किया जाता है। एल्यूमीनियम के तारों का उपयोग विद्युत चालकों के रूप में किया जाता है। एल्यूमीनियम युक्त मिश्र धातु हल्की होने के कारण बहुत उपयोगी होती है। तांबे का उपयोग विद्युत विद्युत उद्योग में तार बनाने तथा जल और भाप के लिए पाइप बनाने में होता है। इसका उपयोग कई प्रकार की मिश्र धातुओं में भी किया जाता है जो धातु से अधिक कठोर होती हैं, जैसे पीतल जिंक के साथ, कांसा टिन के साथ तथा मुद्रा मिश्र धातु निकल के साथ। जिंक का उपयोग जस्तेदार लोहा बनाने में किया जाता है। व्यापक मात्रा में इसका उपयोग बैटरियों में कई मिश्र धातु घटकों जैसे पीतल पीतल जिसमें कॉपर और जिंक होता है, इसमें कॉपर साठ प्रतिशत और जिंक चालीस प्रतिशत होता है। जो पीतल होता है वह कॉपर और जिंक का मिश्रण होता है। जो जर्मन सिल्वर होता है वह कॉपर, जिंक और निकल का मिश्रण होता है में होता है। यसदराज यसदरज का उपयोग रंजक सामग्री, प्रलेप आदि के उत्पादन में अपचायक के रूप में किया जाता है। ढलवा लोहा जो कि लोहे का सबसे महत्वपूर्ण प्रकार है, मतलब जो ढलवा लोहा होता है वह लोहे का सबसे महत्वपूर्ण प्रकार है। इसका उपयोग स्टोपों, रेलवे स्लीपरों, गटर पाइपों तथा खिलौनों आदि में ढाल आदि को ढालने में होता है। इसका उपयोग पिटवा लोहे तथा इस्पात को बनाने में किया जाता है। पिटवा लोहे का उपयोग लंगरों, तारों, बोल्टों, चैनों तथा कृषि उपयोगी उपकरणों के बनाने में किया जाता है। स्टील इस्पात के अनेक उपयोग हैं। जब इसमें दूसरी धातुएँ मिलाई जाती हैं जो मिश्र धातु इस्पात प्राप्त जो जो मिश्र धातु इस्पात प्राप्त होता है। निकल इस्पात का उपयोग रस्से बनाने, स्वचालित वाहनों तथा हवाई जहाज़ों के हिस्से, लोलक, मापक फीतों, कटाई के औजारों तथा संदलन मशीनों के बनाने में और स्टेनलेस स्टील का उपयोग जो स्टेनलेस स्टील होती है स्टेनलेस स्टील का उपयोग साइकिलों, स्वचालित वाहनों, बर्तनों तथा पेनों इत्यादि में किया जाता है। chapter कंप्लीट हो गया है। इसका सारांश है, मतलब सारांश हम पढ़ते हैं। और ये टेबल भी दी गई है, मतलब ये जो टेबल में ये जो अयस्क दिए गए हैं, मतलब एल्यूमिनियम के अयस्क दिए गए हैं, तो ये इम्पोर्टेंट है, इनसे तो भाई क्वेश्चन पूछते ही पूछते हैं। तो ये अभी हम लास्ट में पढ़ेंगे, पहले हम ये पढ़ें सारांश, थोड़ा सारांश पढ़ते हैं। यद्यपि वर्तमान धातु कर्मिकी की औद्योगिक क्रांति के बाद चरघातांकी वृद्धि हुई, फिर भी वर्तमान अवधारणाओं में से बहुत सी ऐसी हैं जिनका आधार औद्योगिक क्रांति के पहले पहले से है। भारत में सात हजार वर्षों से भी अधिक समय से पारंपरिक धातु कर्मीय कौशल रहा है। पुरातन धातुविदों ने महत्वपूर्ण योगदान दिए हैं जिनको विश्व के इतिहास में उचित स्थान मिलना चाहिए। जिंक और अधिक कार्बन वाले स्टील स्टील तैयार करने में तो पुरातन भारत का महत्वपूर्ण योगदान है, जिसने वर्तमान धातु कर्मीय प्रगति के लिए आधार तैयार किया, जिसके कारण धातु कर्म का अध्ययन आरंभ हुआ और औद्योगिक क्रांति आई। धातुओं की आवश्यकता विभिन्न प्रकार के कार्यों के लिए होती है, अतः अतः हमें उन खनिजों में से इनके निष्कर्षण की आवश्यकता होती है जिनमें यह पाई जाती हैं तथा जिनसे इनका निष्कर्षण वाणिज्यिक रूप रूप से व्यवहारिक होता है। इन खनिजों को अयस्कों के नाम से जाना जाता है। धात्विक अयस्कों में कई प्रकार की अशुद्धियाँ पाई जाती हैं। इन अशुद्धियों का निष्कासन एक सीमा तक सांद्रण चरणों द्वारा प्राप्त किया जाता है। सांद्रित अयस्क से धातु प्राप्त करने के लिए रासायनिक क्रिया की जाती है। समानतः धात्विक यौगिक जैसे ऑक्साइड, सल्फाइड धातु में अपचयित किए जाते हैं। कार्बन, सीओ या कुछ धातुएं भी अपचायक की तरह प्रयुक्त की जाती हैं। इन अपचयन की प्रक्रिया में ऊष्मागतिकीय तथा वैद्युत रासायनिक अवधारणा पर उचित विचार किया जाता है। धात्विक ऑक्साइड अपचायक से क्रिया करते हैं जिससे जिससे ऑक्साइड धातु में अपचयित हो जाता है तथा अपचायक ऑक्सीकृत हो जाता है। दोनों अभिक्रिया में गिब्स ऊर्जा में वास्तविक परिवर्तन ऋणात्मक होता है, जो ताप बढ़ाने पर और अधिक ऋणात्मक हो जाता है। ठोस से द्रव या द्रव से गैस में भौतिक अवस्था परिवर्तन तथा गैसीय अवस्थाओं की उत्पत्ति संपूर्ण तंत्र की गिब्स ऊर्जा में कमी लाने में सहायक होती है। यह अवधारणा इस प्रकार की ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रियाओं के लिए विभिन्न तापों पर डेल जी तथा टी के मध्य वक्र एलिंघम आरेख द्वारा दर्शाई जा सकती है। विद्युत विभव की अवधारणा अवधारणा धातु जैसे एल्यूमिनियम, सिल्वर और आ, ए यू मतलब सोना के निष्कर्षण में उपयोगी है, जहाँ दो रेडॉक्स युग्मों के इलेक्ट्रोड विभवों का जो योग है वह धनात्मक होता है, इसीलिए गिब्स ऊर्जा परिवर्तन ऋणात्मक हो जाता है। समान विधियों द्वारा प्राप्त धातुओं में अभी भी अल्प अशुद्धियाँ विद्यमान होती हैं। शुद्ध धातु प्राप्त करने के लिए शोधन की आवश्यकता होती है। शोधन की प्रक्रिया प्रक्रिया धातु तथा अशुद्धियों के गुणों में अंतर पर निर्भर करती है। सामान्यतः एल्यूमिनियम का निष्कर्षण बॉक्साइट अयस्क को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ निक्षालित करके किया जाता है। इस प्रकार बना सोडियम एल्यूमिनेट पृथक कर लिया जाता है, जो उदासीनीकरण करने पर पुनः जलीय ऑक्साइड बनाता है, जिसका क्रायोलाइट को गालक की तरह प्रयोग में लाकर विद्युत अपघटन किया जाता है। लोहे का निष्कर्षण इसके ऑक्साइड अयस्कों को बात्या भट्टी में अपचयित करके किया जाता है। तांबे का निष्कर्षण परावर्तनीय भट्टी में प्रगलन तथा गर्म करके किया जाता है। जिंक का जिंक ऑक्साइड से निष्कर्षण कोक का उपयोग करके किया जाता है। धातुओं के शोधन के लिए अनेक विधियों का उपयोग किया जाता है। सामान्यतः धातुएं व्यापक रूप से उपयोग में लाई जाती हैं तथा विभिन्न प्रकार के उद्योगों के विकास में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। कुछ धातुओं की उपस्थिति तथा निष्कर्षण का संक्षिप्त विवरण निम्नलिखित सारणी में दिया गया है। देखते हैं अब हम, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनसे तो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो देखें, पहले देखते हैं एल्यूमिनियम के कौन कौन से अयस्क होते हैं। तो एल्यूमिनियम का बॉक्साइट होता है। बॉक्साइट बॉक्साइट मतलब जिसका formula A L two O three into X H two O होता है। तो इसे याद रखें कि जो बॉक्साइट होता है, बॉक्साइट और क्रायोलाइट, ये एल्यूमिनियम के अयस्क होते हैं। तो बॉक्साइट का जो फॉर्मूला है वो A L two O three into X H two O है। और जो क्रायोलाइट होता है उसका formula N A three A L F six है। और जो एल्यूमिनियम का जो दूसरा जो अयस्क है वह क्रायोलाइट है, जिसका formula N A three A L F six है। निष्कर्षण की जो सामान्य विधि है वह गलत, ये इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन टिप्पणी मतलब पढ़ सकते हैं, ये इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन इनकी अयस्क जरूर याद रखें। तो ये टिप्पणी में क्या दिया गया है कि निष्कर्षण के लिए विद्युत के अच्छे स्रोत की आवश्यकता होती है। अब आयरन के कौन कौन से अयस्क हैं? एक तो हेमाटाइट है और एक मैग्नेटाइट है। हेमाटाइट का जो फॉर्मूला है वह F E two O three है और मैग्नेटाइट का F E three O four है। हेमाटाइट का जो फॉर्मूला है वो F E two O three तथा मैग्नेटाइट का F E three O four है। इससे इसकी जो निष्कासन की सामान्य विधि है वह बात्या भट्टी में सी ओ तथा कॉक के साथ ऑक्साइड का अपचयन है। टिप्पणी इसमें दी गई है, ताप 2170 केल्विन के आसपास होना चाहिए। अयस्क याद रखें, ये ये याद रखने की जरूरत नहीं है। तो हम देख सकते हैं एल्यूमिनियम के दो हैं, बॉक्साइट और क्रायोलाइट। बॉक्साइट का जो फॉर्मूला है वो A L two O three into X H two O है और क्रायोलाइट का N A three A L F six है। आयरन के दो अयस्क हैं, हेमाटाइट और मैग्नेटाइट। हेमाटाइट का जो फॉर्मूला है वह F E two O three है और मैग्नेटाइट का F E three O four है।
फिर नेक्स्ट है कॉपर। कॉपर जिसे तांबा कहते हैं, तो कॉपर के कौन कौन से अयस्क हैं? Copper pyrite, copper glance, malachite और क्यूप्राइट। जो कॉपर पाइराइट है उसका formula C U F E S two है, कॉपर ग्लांस का सी यू टू एस और मेलाकाइट का C U C U C O three into C U O H का होल ट्वाइस, जो, जो क्यूप्राइट है वो सी यू टू ओ है। और भी दिए गए हैं, हाँ, और नीचे दिया है जिंक। जिंक के कौन कौन से हैं? जिंक के जिंक ब्लेड या स्फेलेराइट है Z N S, calamine, calamine Z N C O three और जिंकाइट जेड एन ओ। तो इनकी याद रखें। देखो देखो पहला तो क्या है कॉपर। कॉपर के में कौन कौन से? Copper pyrite, copper glance, malachite और क्यूप्राइट। जिंक के जिंक ब्लेड या स्फेलेराइट, कैलामीन और जिंकाइट। तो इनमें ये, इनमें जो कॉपर का कॉपर पाइराइट है वो C U F E S two है, copper glance C U two S है, malachite C U C O C O three है, सी यू ओ एच का होल ट्वाइस, क्यूप्राइट का सी यू टू ओ और जिंक में जिंक ब्लेड या स्फेलेराइट का जेड एन एस और कैलामीन का Z N C O three और जो जिंकाइट है वो जेड एन ओ। तो ये तो कंप्लीट हो गया। ये अयस्क के जरूर याद रखें क्योंकि इनसे क्वेश्चन बनते हैं। तो ये chapter कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हम उपसह संयोजन वाले यौगिक वाले अध्याय को स्टार्ट करेंगे, फिर उसके बाद पी ब्लॉक, फिर डी ब्लॉक, मतलब इस प्रकार कुछ chapter रह गए हैं तो उनको हम पूरा कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, bye.